ब्रिटिश प्रधान मंत्री बॉरस जॉंसन ने कुरोना वारिस के नए ओमिक्रॉन वेरियंट से देश में पहली मौत होने की पुष्टी कर दी है वहीं ब्रिटेन में वाक इंट्री का करन केंदरों के बाहर लंबी कतारे देखी गई हैं जहां लोग ठीके की बूस्टर खुराख पाने के इंतिजार में थे जॉंसन ने ओमिक्रॉन वेरियंट के कम गंभीर होने को लेकर संतोष का भाव होने के खिलाव से अतावनी दी है और ओमिक्रॉन से नपटने के उपायों के तहत अब और प्रतिबंध नहीं लगाने की संभावना से भी इंकार कर दिया है आपको बता दे कि भारत में भी ये वेरियंट टेजी से फैर रहा है और अभी तब कुल मामले 41 हो गए है पलहाल सरकार ने घर से काम करने का नर्देश दिया हुआ है जॉनसन ने मीडिया से कहा कि दुख की बात ये है कि ओमिक्रॉन के चलते लोग अस्पतार में भर्ती हो रहे हैं और दुखत है कि कम से कम एक मरीज की ओमिक्रॉन से संक्रवित होने के वज़े से पुष्टी हुई है उन्होंने कहा है कि इसके लिए मेरे हिसाब से ये मानना कि ये वारस का एक मामली वेरियंट है मुझे लगता है कि ये कुछ ऐसा है जिसे हमें भूलने की जरूरत है और बस उस्ती वरगती को पहचानने के जरूरत है जिससे ये आबादी के बीच पैल रहा है इससे पहले बॉल जॉन्सन आउमिक्राउन वेरियंट की भीशन लहर को लेकर चैतावनी भी दे चुके है फलहाल ओमिक्राउन के खत्रे को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि दुनिया कहीं पर लॉक्टाउन के शिकंजे में ना आजाय दरसल नौर्वे ने ओमिक्राउन के खत्रे को भाबते हुए लॉक्टाउन का ऐलान भी कर दिया है